इस वीडियो में मैं लंबी समय तक इरेक्शन के खत्रों के बारे में बात करने जा रहा हूँ और क्या ओवर इरेक्ट करना सम्भव है? ऐसा बोलना सम्भव है. यह एक दिल्चस्प सवाल है क्योंकि आप मेंसे कई लोगों ने खुद से पूछा होगा कि क्या लिंग का कुछ घंटों तक सीधा रहना स्वस्थ है और अगर ऐसा होता है तो इसके क्या परिनाम हो सकते हैं? इस विशे पर चर्चा करने के बाद मैं आपको एक रोग संबंधी स्थिती के बारे में सूचित करूंगा जिसके लिए ततकाल चिकित सा ध्यान देने की आवश्यक्ता है. इस स्थिती को विशे शग्य प्रियापिजम के नाम से जानते हैं. तो इस भाग को देखना न भूले क्योंकि यदि आपके साथ ऐसा होता है, तो आपको खुशी होगी कि आपने यह विडियो देखा. मेरा नाम स्टीफन बंड्रॉक है और मैं एक बोर्ड प्रमानित यूरोलोजिस्ट और सेक्सोलोजिस्ट हूँ. यदि आप मेरी सामगरी को पसंद करते हैं और नियमित रूप से और अधिक के लिए वापस लौटते हैं, तो मैं यूरोचानल की आपकी सदस्यता की बहुत सराहना करूंगा. धंटी को सक्रिय करें, और जब भी कोई नया विडियो आनलाइन होगा आपको सूचित किया जाएगा. जब हम लंबे समय तक एरेक्शन की बात करते हैं, तो हमें सेक्स की सामान्य अवदी को देखने की जरूरत होती है. दूसरे शब्दों में, औसत यौन क्रिया के दौरान लिंग कितनी देर तक खड़ा रहता है? मेरे आश्चर्य के लिए, पूरे पैकेज पर बहुत कम शोद किया गया है, जिसका अर्थ है कि हम बहुत अधिक जानते हैं कि प्रवेश के बाद एक आदमी को स्खलन करने में कितना समय लगता है, लेकिन फोर-प्ले सहित यौन गतिविधियों पर कम ध्यान दिया गया है. हमारे पास जो कुछ अध्यान है, उससे ऐसा लगता है कि यौन क्रिया 20 से 30 मिनिट के बीच होती है, तो हम मान सकते हैं कि लिंग तुरंट खड़ा होना शुरू हो जाता है और ओसतन 30 मिनिट तक खड़ा रहता है. इरेक्शन का समय काफी भिन हो सकता है क्योंकि यह व्यक्तिगत परिस्थितियों पर निर्भर करता है, जैसे कि यह एक नया रिष्टा है, युगल की उम्र और इसी तरह है, तो यह बहुत लंबी अवधी भी हो सकती है. वियाग्रा के आग्मन के बाद से, स्वस्थ पुरुषों में लंबे समय तक इरेक्शन के लिए इन पदार्थों का मनोरंजक उप्योग किया गया है. आम तोर पर, मैं PDE-5 अवरोधकों के मनोरंजक उप्योग का विरोध करता हूँ, लेकिन तर्ग के लिए, मैं इस विडियो में इस विशय को संबोधित नहीं करूंगा. विशेश परिस्थितियों में, पुरुष इन दवाओं का उप्योग कर सकते हैं, जैसे सेक्स क्लब में जाते समय, तो कोई यह मान सकता है कि बिना किसी नुकसान के इन लोगों में कुछ गंटों के लिए इरेक्शन हो सकता है. इरेक्शन के अलावा, खलन के बिना निरंतर यौन उत्तेजना में, वेसो कॉंगेशन के नाम से एक गटना होती है. आप इसे इसके अधिक बोलचाल के शब्द, ब्लू बॉलर्स से जान सकते हैं. यह एपिडीडिमिस में एक दर्दनाक सूजन है, हाने रहित, लेकिन दर् लेकिन वैसे भी, जब इरेक्टाइल टाइम फ्रेम की बात आती है तो प्रकृतिक शमा कर रही है. इसलिए आपको कुछ घंटों के लिए इरेक्शन होने की चिंदा नहीं करनी चाहिए. हालां कि, केवल इस शर्ट के तहट कि आप यौन रूप से उत्तेजित हैं, यह हमें इरेक्शन आपके लिंग के लिए खत्रा पैदा करते हैं. तो यहां मेरा संदेश है, हर इरेक्शन जो आप नहीं चाहते हैं और जो तीन माइनस चार घंटों के बाद कम नहीं होता है, उसे बिना किसी और देरी के अस्पताल में देखा जाना चाहिए. अपूरन यक्षती क परिनाम हो सकता है. महत्वपूर्ण डहलीज लगभग 12 घंटे है. इस समय सीमा के भीतर सफल उपचार का मतलब है कि कि किसी नकारात्मक परिनाम का दर नहीं होना चाहिए. इस समय के बाद सीधा होने के लायक तंत्रिया यहां तक की लिंग को स्थाइक्षती का जोकिम काफ तो अगर आपके साथ ऐसा होता है, तो हम यूरोलोजिस्ट के पास आपकी मदद करने के लिए दवाएं और तरीके हैं. मैं भविश्य में किसी समय प्रियोपिस्म पर ध्यान के इंदित करने वाला एक वीडियो अप्लोड करने जा रहा हूं. देखने के लिए धन्यवाद. आज वेदा!